रेबीज एक घातक वाइरल विमारी है या सीधा सिंटर नर्वर्स सिस्टम पर असर डालता है। रेबीज सब्दकार थे पागलपन या आमतर पर कुत्य और जंगली मान सहारी जानवरों के काटने से फैलता है। सबी गर्म खून वाले जानवर आतिसमवेदन सील होते हैं। ऐसे में रेबीज फैलने का खत्रा बहुत जादा होता है। ज़्यादतर मामलों में रेबीज के लच्छर तीन महीने के भीतरी समझ आने लगते हैं। लेकिन कुछ मामले ऐसे भी सामने आये हैं जब ये खतरनाग बिमारी बन गए हो। सोसल मीडिया पर एक ऐसा वीडियो सामने आया है। सक्ष रेबीज के संक्रमट से लड़ रहा है। सक्ष के सरीन में संक्रमट फैल चुका है वह आजीवों गरीब हर्कत कर रहा है। 1905 के फूटेज में एक इरानी व्यक्टी को भेडिय दोरा काटी जाने के बाद रेबीज से बिमार पढ़त हुए देख सकते हैं। एक बाद लच्चड दिखने के बाद रेबीज लगबग 100% खातक होता है। इसमें रेबीज से बचे लोगों के केवल 29 मामले दर्श के गए हैं। कि कुछ लच्चड वर्सो बाद भी दिखाई देते हैं। रेबीज एक बहुत ही खतरनाग विमारी हैं जिसमें वाइरस सरीर के नियूरेल तंथ को प्रभावित करता है। रेबीज मस्तिक और नसों को नुकसान पहुशाता है। इसलिए कुछ लच्चड वर्सो बाद भी दिखाई देते हैं। जैसे मास्पेसियों में कमचोरी, इस पीच में दिक्कत शेहरे की मास्पेसियों में एठन, मांजिंग समस्याएं। इसलिए रेबीज का इलाज सही समय पर कराना बहुत जरूरी है। टिका करट भी रेबीज से बचाओ का एक माद्र तरीका है। झाल